हेलो एवरीवान, वेलकाँ टू फार्मरोक्स यूटूब चेनल, फार्मरोक्स के यूटूब विज्यो किसने चेनल में आपका स्वागत है आज के उटी लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे पांच सबसे अच्छी पैप्टिक अलसर के दवा के बारे में पैप्टिक अलसर में लेकि ऐसी कंडिसन के जिसके अंदर आपके स्टमक के अंदर एक अलसर बनता है कि जिसके करन क्या होता है कि आपके पेट के अंदर तेज दर्द होता है साथ ही आपका वजन जो वो कम होता है में लेकि वजन गटता है और भूक में भी काफी कम ही आ जाती है जिसको गेस्ट्री कलसर भी कहा जाता है तो ये कंडिशन की इलाज के लिए पांच सबसे बेस्ट दवाईय कौन सी है उसकी डिटिल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में एक्सपिट लेक्चर बायमर सर असिस्टम ब्राफेसर एंड फांडर ओफारमरोग्स थेंक यू फर बीन फारमरोग्स फेमिली अबड़ीट रही है फारमा नोलेज के साथ सबस्क्राइब करें हमारा चैनल साथ हो साथ सीखे अलग लग लग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पर पैप्टिकल सर के बारे में सिखेंगे ऐसे ही बहुत सारी अलग लग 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 बीमारियों के बारे में सिखें दवायों के इलाज के बारे में मेडिसिन कोर्स के अंदर के दवायों के बिजिक यूस, डोस, सैड इफेक्ट, वर्निंग कॉंटर इंडिकेसंस को एक साल तक सिखे अफ़र इपल प्राइज में फामारोक्स के अप उपर तो मेडिसिन कोर्स को एकसेस करने के लिए हमें 9016312020 पे वाट्सेप कर सकते है साथ ही हमारी सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलिवड टू इंदी एक्समेस को जरूर से सब्सक्राइब करें में सब्सक्राइब करें लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी तो ये चैनल हमने सिर्फ और सिर्फ मनुरंजन के परपस से बनाया है तो इसे भी सब्सक्राइब करके हमें सब्सक्राइब करें तो अब समझे पैप्टिक अलसर के बारे में तो पैप्टिक अलसर एक ऐसे मेडिकल कंडिसन है कि जिसके अंदर जो आपके स्टमक के लाइनिंग होती है वहाँ पे एक अलसर बनता है कि यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे जो एक अलसर देखने को मिल रहा है जो सौर जो हो डेवलप होता है और यह दिरे-दिरे क्या होता है कि उसके साइस जो हो बढ़ते जाती है और पुरे स्टमक के अलगले गेरिया में फेलता है फिर यहाँ पे आप देखो जो डियोडीनम का जो रीजन है वहाँ पे भी यह फेला हुआ देखने को मिल दर कई बार यह एसिड उपर के और रिफलक्स के होने के कारण आपकी इसफेगस के अंदर भी यह फेलता है तो उसके कुछ रीजन होते हैं कि जैसे कि कुछ दवाईया कि नॉन स्टेडल एंटी इंफ्लेमेंटरी ड्रग्स अगर आप लंबे समय तक लेते है तो उनकी साइड एफेक्क के तोर पे आपको पैप्टिक अलसर हो सकता है फिर जो माइक्रो अर्गनिजम है एच पैलोरी उसके इंफेक्शन के कारण भी पैप्टिक अलसर हो सकता है तो यह दिरे दिरे क्या होता है कि आपके इसफेगस या फिर आपके small intestine में भी फैलता है और वहाँ पे ulcer जो हो produce होता है तो यहाँ पे आप यह diagram में देखो कि यहाँ पे जो इस तरह से यह damage हुआ है stomach के जो आपकी inner linings होती है और वहाँ पे यह ulcer और वहाँ से कई बार क्या होता है कि bleeding भी होती है दर्द होता रहता है आपको पेट में फिर आपके पेट के अंदर acid की मातरा भी काफ़े ज़्यादा बढ़ती रहती है फिर यहाँ पे आप देखो कि जो ulcer का जो condition है तो यह condition के करन काफ़े painful conditions produce होती है कि पेट में काफ़े आपको दर्द रहता है और उसके कुछ reasons जानने तर प्राइमर एक reason है हेलिको बेक्टर पाइलोरी बेक्टेरिया कि यह बेक्टेरिया क्या करते है कि आपके जो stomach के जो lining होती है वहाँ पे जो हो चीपक के खास कर रहते हैं और वहाँ पे यह बेक्टेरिया जो है वह अपना infection करते हैं कि जिससे यह पैप्टीकल सर का problem होता है फिर कुछ दव़ा ही है जिससे कि non-steroidal anti-inflammatory drugs अगर आप लंबे समय तक लेते हैं और precautions नहीं रखते तो उनके करण भी आपको यह problem हो सकता है फिर आप alcohol का excessive use करते हैं फिर chronic vomiting है आपको काफी ज़्यादा आपको vomiting होती रही फिर काफी ज़्यादा stress से आपकी life में bile reflux हो रहा है या फिर aspirin या फिर दूसरे कोई भी anti-inflammatory drugs की जो non-steroidal है वो आप लंबे समय दे खाते तो यह problem हो सकती तो उसके कुछ symptoms जाने तो आपके upper abdominal में काफी दर्द होता है यहाँ पे आप देखो लिखा है कि upper abdominal pain जो हो देखने हो के मिलता है पेट के उपर हिस्से में कि यह जो diagram में आप देखो तो यह वाले हिस्से में आपको जो हो काफी दर्द होता है belching जैसा होता है खटी डाका रहाती है सीने में जलन होती है आपको और पाचन की condition nausea vomiting होती है जी गबराता है उल्टी होती है और काफी ज़्यादा gas भी कई बार बनती है और काफी excessive gases भी आप पास करते कर आपको पैप्टीकल सर है तो और पी उसके symptoms हम देखे तो fatigue में लगए कि आपको कमजूरी जैसा हो सकता है आपका पैट जो हो फूल है ऐसा आपको feel होता है आपकी भूख कम हो जाती है पैट में uncomfortable feel होता है हिका उसनल के कई बार आपको जो है वो इच किया आती है आपका stool का color change होता है और blood जो हो आता है vomiting के अंदर तो ये कुछ complications करता है पैटिकल सर तो उसका diagnosis केस होता है जिससे endoscopy आप करा सकते है बायोपसी है stool examination blood examination urea breath test कराते है upper GI barriam study और city scan जिससे अलग-अलग diagnostic features यूज़ के जाएते जिससे निदान होता है कि आपको पैप्टिकल सर हुआ है तो पांच सबसे best दवायों का combination क्या रहेगा तो एक जो है आप H2 blockers दवाया यूज़ कर सकते है या फिर उनके option में proton pump inhibitor या फिर antargicid ये तीनों में से आप जो है वो कोई एक ले सकते है एलोफेथिक दवायों में से और साथ उसाथ आप herbal natural remedies भी ट्राइ कर सकते है उसके साथ combination में एक दूसरा option रहेगा तीसरा जो है तो protective drugs का एक option रहेगा protective drug मतलब कि ऐसी दवाया कि यह जो यहाप यहाप पे नहीं हो और वहाँ पे healing की जो process है वो अच्चे से start होते हैं इसके लिए जरूर यह कि आप protective drug भी और साथ में यूज करें तो यह इस तरह से आप समझो कि यह जो तीन है उसमें से कोई एक कोई एक ही क्लास का medication कि चाहे protompan inhibitor में से आपको यह लेशते है antacid में से juice करते है या फिर H2 blocker 3A में से कोई एक plus herbal natural remedies भी आप साथ में कर सकते हैं और एक protective drug का भी आपको साथ में option रखने की जिससे ulcer की healing हो सके चोथा है कि अगर यह ulcer आपको helicobacter pylori bacteria से हुआ है तो उसके लिए anti-h pylori जो दवाई आती है वो भी आप combination में खा सकता है और यह आखरी एक option रहता है कि यह सभी combination से ठीक नहीं हो रहा तो आपके पास एक HP kit का option रहता है कि जो भी हम जानेंगे यह lecture के अंदर तो H2 blockers मनलब कि आसी दवाई है कि जो acidity काम करती है और acidity मनलब कि जो acid ज्यादा बनता है आपके stomach के अंदर और उसके कराण समझे कि अलसर और ज्यादा damage हो रहा है तो उसको रोकने का काम करेगी यह दवाई है कि जिससे ranitidine है तो वो 150 mg दिन में दो बार के हिसाब से या फिर 300 mg एक ही टाइम पर पेशन लेता है फेमोटिडिन में है और 20 mg दिन में दो बार सिमेटिडिन 400 mg दो बार या फिर 800 mg दिन में एक ही बार या फिर रोक्साटिडिन 75 mg दिन में आप दो बार जो है वो खा सकते है तो यह हो गई पर यह दवाए को side effects करती है जैसे कि इनके करन आपको constipation हो सकता है curbs हो सकता है diarrhea हो सकते है कुछ लोगों को सोने में दिक्कत आती है difficulty sleeping कुछ लोग dry mouth जैसा feel करते कि आपका गला जैसे सुक्रा है प्यास लग रही है ऐसा feel करते है उनके side effects के तौर पे dry skin हो सकती है सिर्दर्ध होना कान में गंटी बज़े ऐसा feel होना कि जिसको tinnitus भी हम कहते है या फिर running नोजनल के बहुती नाग जैसे कुछ side effects H2 blocker दवाया कर सकती है उनके option में जो आप use करते है वो है proton pump inhibitor जैसे की omiprazole है तो उसका dose रहता है 20 से लेकर 60 mg per day panto prazole है तो उसका dose रहेगा 40 से 40 mg per day जितना रहेगा rabiprazole भी 20 mg once a day lenso prazole समझो के आप use करते तो 15 से 30 mg दिन में एक बार और dextra भी prazole आप use करेगा तो वो रहेगा 10 से लेकर 20 mg per day के हिसाब से पर प्रोटन पर भी inhibitors को side effects करती जैसे की उनके कराण पर diarrhea या फिर constipation हो सकता है पेट में दर्द होना flatulence मलें के gas ज़्यादा generate होना headache मलें के सीर दर्द nausea vomiting dizziness feeling और being sick में लाए कि आपको ऐसा फिल हो रहे आप बिमार हो रहे या फिर आपको जो है वो काफी sickness जैसा फिल होता है bond fracture एक उसकी major side effect है कि आपके bond को जो है वो weak करती है और उनके कराण bond fracture के complications हो सकते है उनके कराण और ये दवाया आगे चाए कि आपके kidneys भी खराब कर सकती है तो ये दवायों के दो major side effect है एक तो bond fracture और kidney damage तो ये खास आपको दियान रखना है कि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक ये दवाय आप use ना करें या फिर आप S2 blockers भी यूज़ कर सकते हैं कि जिससे ये bond fracture या फिर kidney damage जिससे side effects से आप बच सकें फिर तीसरा option रहता है जो acid कम करने वाली दवायों में वो है antacid तो magnesium hydroxide या फिर milk of magnesium trisilicate aluminum hydroxide gel magal rate या फिर calcium carbonate containing बहुत सारे ऐसे antacid syrup है जैसे कि आप या पर देखो कि ranbex देखा है gastric करके फिर milk of magnesium भी बहुत सारे pharmaceutical companies मनाते तो उसमें से कोई एक आप juice कर सकते हैं तो एक दवाई या पेसेंट ऐसी खाते हैं कि जैसे उसके सरीर के अंदर acid secretion कम हो तो यह तीन option जो हमने देखे कि H2 blocker proton pamine inhibitor या फिर antacid तीनों में से कोई एक आप juice कर सकते हैं और उनमें भी कोई एक दवाई जैसे कि proton pamine omiprazole ते सिर्फ omiprazole खाए उसके साथ H2 blocker या फिर antacid खाने की ज़रुवत नहीं है फिर natural remedies में जैसे कि आपको यह हीमको सीड भी आप ले सकते हैं हमालिया का कि जो एक natural remedy है कि वो भी आपको acidity bloating, painful जाना खटी डगा रहाना जैसे जो symptoms होते हैं उसमें से relief मिलती है और साथ उसके यह अलग-अलग flavors में भी आता है कि जैसे आपको काफे अच्छा फिल होता है mouth के अंदर कि जैसे banana flavor है, mint flavor सौंफ का flavor भी उसमें आता है फिर SBL का nixosid भी आप यूज़ कर सकते है या फिर daber का food in haram तो यह herbal natural remedy से फिर protective drug की जो हमने बात की थी तो ulcer protective में सबसे फेमज से सुक्राल फेट करके यहाँ पर जो आप देख रहे हैं सुक्रा फिल करके उसका हम एक marketed formulation है sedulist drug आती है और 1 gram के content में यह available होती है तो यह क्या करते हैं कि आपका जो ulcer है उसके उपर एक protective coating बनाता है कि जिससे उसकी जो lining से उनका damage जो हो prevent होता है और उसको heal करने में काफी आसा नहीं होती है कि जिससे दिरे-दिरे जो वहाँ पर जो गाव है वो अच्छे से रूस जाता है और आपको जो वो ulcer में से जो वो काफी राहत मिलती है उसके symptoms में से तो इसका dose रहता है कि एक gram जितना patient दिन में total चार बार use करता है तो एक आपके जो तीन major meal है जैसे कि आप breakfast करते है dinner, lunch, उसके गंटे पहले और एक चौथा tablet रात को सोते सभी है चार ग्राम जितना patient दिन में receive करता है सुक्राल फेट कुछ side effects करती है जैसे कि सबसे पहले ये दवा या constipation या फिर diarrhea करा सकती है जैसे सभी class में हमने देखा कि काफी सरे दवायों कि या side effect होते कि उनके करन या फिर आपको diarrhea हो जाए या फिर constipation हो जैसे इसमें भी एक सेम है नौजय वमिटिंग करा सकती है पेट में आपको uncomfortable जैसा फिल हो इचिंग या फिर रैसिस की जो कुछ allergic reactions के तोर पे होता है dizziness या फिर drowsiness जैसे आपको नींद आए sleep में problem हो तो ये option में रहता है कि चाहे drowsiness जैसा फिल हो या फिर insomnia सीरदर्द या फिर back pain जैसे कुछ side effects करती है सुक्राल फेट वीडियो के भीश में आपको बता दूँ कि जो हमने second channel start की है मनुरंजन के परपस से उससे आप जरूर subscribe करें और हमें support करें link description box में आपको दे दी है तो अब चौथा option है आपके पास anti-H pylori drugs का कि अगर reason है helicobacter pylori के करण आपको ये problem हुआ है तो आपके पास options रहते हैं amoxicillin के clarithromycin, metronidazole, tinidazole या फिर tetracycline का तो ये दवायों को anti-H pylori drugs का आजाता है कि ये जो यहाप आप देख रहे है कि helicobacter pylori bacteria ने आपके stomach के अंदर ulcer किया है कि जिसके करण gastric ulcer हो गया है या फिर peptic ulcer है duodenol ursel है तो उसको treat करने के लिए ये दवाय भी combination में patient खा सकता है फिर ये दवाय को side effects करते हैं जिसे कि dizziness, headache, stomach upset, nausea vomiting, loss of appetite book कम हो जाना, diarrhea या फिर constipation या फिर metallic test आपको ये करा सकती है पांचवा एक best option है वो है HP kit के अगर आपको ये individual medications का combination नहीं बनाना है तो already बहुत सालिया लग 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 pharmaceutical companies ये HP kit design कर दी है कि जिसके अंदर हम देखे तो specially जब reason है एलिको बेक्टर पाइलोरी से आपको पैप्टिक अलसर हुआ है तो उस वक्त ये kit सबसे बेस्ट रहे थे कि जिसके अंदर omiprazole कि जैसे अभी आपने आगे देखा कि proton pump inhibitor medication है फिर tinidazol और amoxicillin जैसे antibiotics इसके अंदर दी है कि जो एक आप जो प्रॉपर ये kit को यूज करते कि जिससे आपका infection जो वो ट्रीट होता है जैसे उसके dose के हम बात करें तो एक kit जो हो दिन में दो बार लेते है कि या पर आप देखो कि ये HP kit है तो ये एक morning की है और ये evening का kit लिया हुआ है फिर morning में देखो लिखाए कि amoxicillin A, tinidazol B और omiprazole C तो ये तीनो टेबलेट्स आप सुब़ morning में खाते हैं और evening के लिए है amoxicillin tinidazol और omiprazole ये मलए कि दोनों medications के proper color के साथ और labeling के साथ आपको यहाँ पर दिये जाते हैं कि जिससे आपको medicines लेने में काफी आसा नहीं होती है बट इसके कुछ side effects है जैसे कि diarrhea nausea, vomiting, stomach pain flatulence, dizziness, tiredness, headache skin dresses, dryness in mouth metallic taste या फिर black और hairy tongue जैसे कुछ side effects यह दवाया करती हैं तो जैसे अभी हमने सीखा ये medicine course के अंदर आप ऐसे ही सीख सकते हैं कि जैसे peptic ulcer का detail treatment सिखा ऐसे ही बहुत से लिए लग रहे हैं बिमार्यों के detail में treatment सिखे medicine course में farmer rocks के पुपर एक साल तक affordable price में सिखे तो decision medicine course आपको मिल जाएगा affordable price में whatsapp कर सकते हैं 901631 2020 पे या फिर directly app डाउनलोड कर सकते हैं link description box में मिल जाएगा हमारी second channel को भी subscribe करें और सब्सक्राइब करें good luck and all the best